ओडिशा के बालासोर में हुए रेल हादसे के बाद अब उन लोगों के जख्मों पर मरहम लगाने की कोशिश की जा रही है, जिन्होंने इस हादसे में अपनों को खो दिया था। रेलवे ने उन्हें बालासोर में हुई ट्रेन दुर्घटना में प्रभावित हुए लोगों के परिवारों को मदद के लिए ओडिशा सरकार के साथ मिलकर लापता लोगों के परिजनों के लिए एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। साथ ही राज्य सरकार के साथ मिलकर तीन ऑनलाइन लिंक भी तैयार किए गए हैं।
इन लिंक में मृतकों की तस्वीरें और तमाम अस्पतालों में भर्ती यात्रियों की लिस्ट दी गई है। इन ऑनलाइन लिंक के जरिए परिजन अपने परिवार के सदस्यों का पता लगा सकते हैं। इनमें उनके शवों की जानकारी भी दी गई है, जिनकी पहचान नहीं हो पाई। रेलवे की तरफ से हेल्पलाइन नंबर भी जारी कर दिया गया है, जो 24 घंटे काम करेगा। रेल दुर्घटना में प्रभावित यात्रियों के परिवारों, रिश्तेदारों के लिए हेल्पलाइन नंबर एक सौ उनचालीस काम कर रहा है। इस हेल्पलाइन नंबर को वरिष्ठ अधिकारी खुद देख रहे हैं। इसके अलावा भुवनेश्वर नगर निगम हेल्पलाइन नंबर एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच शून्य शून्य छः एक या एक नौ दो नौ भी 24 घंटे काम कर रहा है। इसे लेकर रेलवे ने एक बयान में कहा है कि ओडिशा के बाहानगा में तीन ट्रेनों की भिड़ंत से जुड़े हादसे में प्रभावित हुए लोगों के परिवारों की मदद के लिए भारतीय रेलवे ने ओडिशा सरकार के सहयोग से एक पहल शुरू की है। बयान के अनुसार इस दुर्भाग्यपूर्ण दुर्घटना में प्रभावित यात्रियों के परिवार के सदस्य, रिश्तेदार, मित्र और शुभचिंतक इन लिंक के जरिए मृतकों के फोटो, अलग-अलग अस्पतालों में भर्ती यात्रियों की सूची और अज्ञात शवों के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं। Bureau report, BCN news.